डालर प्रटन पर क्लिक किया फिर थ्री डॉट पर क्लिक किया फिर सेटिंग पर क्लिक किया उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको सो करने लगेगा कॉल रेकॉर्डिंग के ओप्षन यहां पर यह दिया है कॉल रेकॉर्डिंग तो आपको क्या करना होगा सिंपलिस कॉल रेक होगा दूसरा option दिया है 7 दिन के अंदर आप remote कर सकते हो 14 दिन के अंदर डिलेट कर सकते हो 30 दिन के अंदर कर अधार यानि कि जितना दिन पर क्लिक करोगे उतना दिन का का कॉल डेक्र इसमें रहेगा और बाकी एटोमेटिक डिलेट हो जाएगा तीसरे नंबर दूफने नंबर का ओप्षन दिया है always call recording यानि कोई भी नंबर से call आए हमेशा आपकी mobile का call recording on रहेगा तीसरा ओप्षन दोस्तों यह दिया है कि अगर आप चाहते कि एक दो नंबर पे ही आपकी call recording हो बाकी किसी नंबर पे call recording नहीं हो तो उसी परकार से होगा जो नंबर आप इसके अंदर शेप कर देंगे यह नीचे option दे रहा है इस पर आप setting कर दोगे वो ही नंबर पे आपकी call recording होगी बाकी किसी भी नंबर पे call recording नहीं होगी अगर उसके अंदर आप 5 नमबर शेफ करके रखते हो तो 5 नमबर पे call recording होगी अगर 10 नमबर रखते हो तो 10 नमबर पे call recording होगी अगर एक नमबर रखते हो तो एक ही नमबर पे call recording होगी तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सेर कीजिए दोस्तों मिलते हैं आपको नेस्ट वीडियो में